हाँ जी गाइज, welcome back. और इस धमाकेदार नई वीडियो में आज एक केस स्टडी के थ्रू पिछले सारे कंसेप्ट क्लियर करेंगे और अब हम इसमें बात करने जा रहे हैं कि कैसे ये जो आपका डेटा है, आप केस स्टडी 1 को अगर देखें तो इसमें हम कह रहे हैं कि आपको शीट्स एक्सपोर्ट करनी है इन बोर्ड्स के अकॉर्डिंग विद the total. यानी कि इसमें अगर 3 बोर्ड हैं तो 3 बोर्ड्स, 3 मेरी एक्सेल शीट्स क्रिएट होंगी। डेस्कटॉप पे हम उनको सेव करेंगे और हर एक शीट में सीबीएसई का डेटा अलग होगा, इंटरनेशनल बोर्ड का अलग होगा और आईसीएसई का अलग। इतना ही नहीं, उन फाइल्स का नाम भी सीबीएसई, इंटरनेशनल और आईसीएसई होगा। ये केस स्टडीज मैं आपको इसीलिए दे रहा हूँ, इससे दो फायदे होंगे। एक तो ये कि जो पिछला सारा आपने चीजें किए हैं वो आपका रिवाइज होगा और आपको पता लगेगा कि कैसे चीजें कनेक्ट हो रही हैं। और दूसरा ये कि जब आप इस तरीके के प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो आपकी विजिबिलिटी और बढ़ती है और आप अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स में क्रिएटिव हो जाते हैं, राइट। तो आइए गाइस, ये सब मैं इसलिए शेयर कर रहा हूं क्योंकि ऑनेस्टली मुझे आप लोगों का फीडबैक, रिस्पॉन्स इतना जबरदस्त आ रहा है। लाइक्स मेरे 7-8 टाइम्स हाई हो गए हैं, वॉच टाइम ऑलमोस्ट डबल हो गया है। तो गाइस, आप लोग हमेशा, मैंने बोला है कि आप चैनल पे आएंगे और आप उस काम को पसंद करेंगे तो मैं आपको अपना बेस्ट देता रहूंगा, राइट। तो ये सबको सेव करता हूं और ये डेटा कॉपी करके यहाँ पे जाता हूं। अब मैंने, और दूसरी चीज, हम इसमें कोई भी ऐसी चीज यूज नहीं करेंगे जो अभी हमने सीरीज में कवर नहीं की है। यानी ये हो सकता है बहुत इजी हो, पिवट बना के फटाफट शीट्स बना दिया। पिवट मैंने आपको नहीं सिखाया वीबीए में, <laughs> राइट। तो मैं वो चीज यूज ही नहीं करूंगा, मैं वही चीज यूज करूंगा जो हमने कवर की। हमने क्या कवर किया, हमने इंट्रोडक्शन किया था जिसमें हमने मैक्रो एडिटर रिकॉर्ड करना सीखा, एडिटिंग सीखा, रेंज, सेल कमांड्स, उसके बाद वेरिएबल सीखा, पब्लिक या प्राइवेट आपका जो भी है, मॉड्यूल लेवल वेरिएबल्स कॉल कैसे करते हैं, ऑप्शन एक्सप्लिसिट। उसके बाद हमने लूप सीखे, सब लूप सीखे, कलेक्शन लूप सीखे, एरे सीखे और अब ये फंक्शन चल रहा है। तो इसी के बेसिस पे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। अब ये आपके सामने एक डेटा पड़ा हुआ है, ठीक है, और मान के चलें आपके पास ये कुछ ऐसा ऐसा डेटा पड़ा हुआ है और मैं इसको थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ। मान के चलें ये डेटा पड़ा हुआ है और प्रोजेक्ट, अगर आपको मैं इस क्वेश्चन को दोबारा से आपको दिखा देता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ और इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। हमें ये करना है कि सीबीएसई बोर्ड है, जैसे अगर आप फिल्टर लगाएं और सीबीएसई पे जाएं फटाफट से यहाँ पे, तो सीबीएसई वाला ये जो डेटा है, ये सीबीएसई वाला डेटा एक नई शीट में जाए और उस वर्कबुक को सेव कर दे सीबीएसई के नाम से। उसी तरीके से फिर आप वापस आएं और इसमें फिर दूसरे पे जाएं और उसमें देखें कि इसमें और क्या पड़ा हुआ है और उसको फिल्टर करें और उसका डेटा कॉपी करके नई फाइल में जाएं और उसका नाम आईसीएसई दे दें। तो मतलब जितने बोर्ड्स होंगे उतने ही आप इनकी जब मैक्रो रन करेंगे वो आपको उसके अकॉर्डिंग फाइल्स बनाता जाएगा। I hope ये कोड, ये प्रोजेक्ट आपको काफी एक्साइट कर रहा होगा, राइट। तो चलिए इस पे आगे एक्शन लेते हैं और प्रोग्राम बनाते हैं। अब इसके तरीके बहुत हो सकते हैं, ठीक है, तरीकों पे नहीं जाना है, तरीके आप मुझसे ज्यादा क्रिएटिव हो सकते हैं और एज अ As your teacher मैं तो एक्सपेक्ट करूंगा कि आप मुझसे भी अच्छे अच्छे कोड बनाओ, राइट। अभी मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, मेरा प्लान ये है कि ये जितने भी आपके बोर्ड के नाम हैं, आप इनमें से डुप्लीकेट्स वगैरह रिमूव करें। डेटा डुप्लीकेट ऑप्शन में जाके, वो आपको पता ही है। खैर मेरे पास 3 ही है तो मैं डुप्लीकेट रिमूव नहीं करूंगा। मैं एक्चुअली क्या करने जा रहा हूँ, मैं इसमें इनको कहीं पे लिख लूंगा, ठीक है। मतलब मैं इनको किसी सेल में भी लिख सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे कोई सेल लिख सकता हूँ, यहाँ पे जैसे मैं यो वैल्यूज लिख दूंगा CBSE, या फिर किसी नई शीट में मैं चला जाऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे आपको ठीक लगे। मतलब मैं यहाँ पे वो बोर्ड्स के नाम लिख लूंगा, ठीक है। CBSE लिख लिया, ICSE लिख लिया, इंटरनेशनल लिख लिया। अब आइडिया क्या है, कोड बनाने से पहले फटाफट बता देता हूं। आप एक लूप चलाओ, आप एक लूप चलाओ जो शीट 2 में बैठा हो और वो चलाए 1 2 3, ठीक है। डिपेंडिंग लास्ट रो निकाल के आप उसको डायनेमिक बना लोगे। एक एक करके जो वैल्यू यहाँ से पिक हो रही है उसका आप यहाँ पे फिल्टर लगा लो। फिल्टर लगा के control shift right arrow down arrow किया, कॉपी किया, शीट नहीं ऐड की, डेटा पेस्ट किया, सेव कर दिया। शीट ऐड करने का कोड मैं आपको बता ही चुका हूं। वर्कबुक वर्कशीट हैंडलिंग हमने वो एक सीरीज बनाई थी, इतनी लंबी सीरीज थी हमारी, तो वही आपके आज सिंटेक्सेस दोबारा यूज होने वाले हैं गाइस, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करने से पहले काफी लोगों के माइंड में ये होगा कि फिल्टर लगाना तो हमने सीखा नहीं है। भाई फिल्टर लगाना सीखने की बात नहीं है, मैक्रो एडिटर में जाओ, रिकॉर्ड करो और उसको एडिट कर दो, that's it. Macro editor मैं जा रहा हूं फटाफट, मैंने आपको बोला है कि मैक्रो एडिटर मैं इसको हमेशा अपना बहुत अच्छा फ्रेंड मानता हूं। बहुत कॉम्प्लेक्स चीजें ये रिकॉर्ड कर देता है और हम उसको यूज कर सकते हैं। तो आइए, आपको याद होगा इंट्रोडक्शन सीरीज में हमने ये बात की थी, तो आज कहाँ वो एक महीना पहले वाला सेशन यूज होने जा रहा है। मैक्रो 1 इसका नाम है, मैं इसका दे देता हूँ फिल्टर मैक्रो, ठीक है। इसको ओके किया मैंने, मैं सिर्फ अपनी जरूरत के अनुसार इसको यूज करूंगा। A1 पे जाऊंगा, ऑल DFF जो भी फिल्टर जिस तरह हम लगाते हैं यहाँ पे जाऊंगा और इसको यहाँ पे सिलेक्ट करके CBSE कर दूंगा, that's it. उसके बाद ये data control shift right arrow और कंट्रोल शिफ्ट आपका डाउन एरो होगा, राइट। उसके बाद हम इसको कॉपी कर लेंगे, वो सब हमें पता है, स्टॉप रिकॉर्डिंग, ठीक है। आइए फिल्टर हटाते हैं यहाँ से और अब चलते हैं अपने विजुअल बेसिक में, ठीक है। I hope काफी लोगों को जिन्होंने पूरी मेहनत की है, सीरीज देखी है अभी तक, उनको आइडिया मिल गया होगा कि मैं क्या करने वाला हूं। तो चलिए आइए इसको रन करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। और ये हमारा आज जो सीरीज नंबर है इस फंक्शंस में, ये हमारी सीरीज नंबर होगी 18। तो 18 सीरीज में आज हम बहुत कुछ रिवाइज करने जा रहे हैं। तो ये है हमारा प्रोजेक्ट 1, ठीक है, प्रोजेक्ट 1 है हमारा। और आइए जरा इस पे बात करते हैं। और सबसे पहले हम वो मॉड्यूल भी उठा लेते हैं, ये बुक 1 वाला जिसमें हमने ये पूरा प्रोग्राम लिखा है, ये वाला प्रोग्राम है आपका, ठीक है। या हो सकता है कि हम इसी को इसमें इसी प्रोजेक्ट में इसे बना लेते हैं। तो मैं एक काम करता हूं, मैं फंक्शन वाला ये फाइल ही बंद कर देता हूं, ठीक है। मैं इसको सेव करता हूं और इसको सेव करने के बाद क्लोज कर देते हैं। अब इसमें जो आपने मैक्रो रिकॉर्ड किया है इसको थोड़ा सा एडिट करेंगे, ऑब्वियसली एडिट करना होगा।
वो मैं बताता हूँ आपको कैसे, लेकिन फिलहाल ये मैक्रो ऐसे चल रहा है। किसी को अगर कोई डाउट है इसमें तो वो देख ले फटाफट, इंट्रोडक्शन सीरीज अगर देखी होगी तो वैसे आपको डाउट नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप देखें A1 पे जा रहा है, मैं इसको फटाफट से रन करता हूँ। A1 पे जाएंगे, A1 पे कर्सर चला गया, एक्सेल में नजर बना के रखें, फिल्टर लगा, फिल्टर के बाद उसने क्या कहा कि रेंज A1 to C15, आपके केस में जो भी रिकॉर्डिंग में रेंज आएगी वही यहाँ पे जाएगी। उसके बाद क्राइटेरिया 1 में हो गया CBSE, तो CBSE पे फटाफट से क्राइटेरिया लगेगा। उसके बाद control shift right arrow, control shift down arrow, ये सब मैं आपको बता चुका हूं, तो आपका 50% जॉब तो यहीं डन हो गया, ठीक है। तो ये मैक्रो को फिलहाल ऐसे ही रखेंगे, अपने दूसरे मैक्रो पे आएंगे और वो दूसरा मैक्रो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको स्पेस क्रिएट करके ऊपर बनाता हूँ, वैसे बना कहीं भी सकते हैं। तो यहाँ पे हम बनाएंगे और मैं इसका नाम दूंगा प्रोजेक्ट 1। सबसे पहले आपको क्या श्योर करना है, सबसे पहले आपको ये श्योर करना है कि ये लूप कितनी बार चलना चाहिए, ये फिल्टर कितनी बार लगना चाहिए। वो तो डिपेंड करता है कि कितने आइटम्स हैं, अब वो आइटम्स कितने हैं वो डिपेंड करता है शीट 2 पे। तो मैक्रो रन करने से पहले आप यहाँ पे अपनी वो वैल्यूज लिख लेंगे, ये भी चाहे तो आप मैक्रो एडिटर के थ्रू कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे चलाएंगे डिम जे एज लॉन्ग और मैं चलाऊंगा for j equals to 1 to range, जो भी मेरा लास्ट सेल है, तो मैं कहता हूं कि ये 10,000 से या 1 लाख जो भी है इसे एंड एक्सेल अप होके जाए और मुझे लास्ट रो पता लग जाए, ठीक है। जो लोग चैनल से नए नए जुड़े हैं ये सब हम कवर कर चुके हैं, इसीलिए आप ये ना समझें कि यहाँ पे कुछ हम स्पीड ज्यादा पकड़ रहे हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट सीक्वेंस आपको मेरा ऑलमोस्ट हर वीडियो में शुरू में दिख जाएगा, मैं शेयर करता हूं सबसे हर बार हर वीडियो में। ओके, सो यहाँ पे ये वैल्यू गाइस हमने पिक करनी है वेरिएबल के थ्रू। तो एक वेरिएबल बनाते हैं, इसका नाम मैं दे देता हूं माई बोर्ड एज स्ट्रिंग। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, फटाफट से माई बोर्ड को कैप्चर कर लेंगे। तो माई बोर्ड को मैंने कैप्चर किया और मैंने कहा कि ये आप शीट 2 से पिक करें फटाफट। तो शीट, ठीक है, आप चाहें तो इसकी भी आपको शायद जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधा ये भी लिख सकते हैं कि रेंज और यहाँ पे ए और एंड जे, इसकी वैल्यू हम यहाँ पे यूज कर लेंगे। इससे क्या होगा, जब ये कोड आपका चलेगा तो माई बोर्ड में आपका फर्स्ट टाइम जो वैल्यू होगा वो CBSE आ जाएगा, राइट। तो इसको हम कैप्चर करके रखेंगे। अब इंपॉर्टेंट चीज, जब मैं ये मैक्रो रन करूंगा तो मैं अगर यहाँ पे इसको मैक्रो यहाँ पे क्रिएट करता हूं बटन और यहां से रन करता हूं तो शीट 2 पे वो आपको ध्यान रखना होगा कि वो शीट 2 से ही वैल्यू पिक करे। तो उसके लिए यहाँ पे आपको शीट 2 का नाम देना जरूरी है, नहीं तो वो क्या करेगा, वो शीट 1 से पिक करना शुरू कर देगा, राइट। ये बेसिक्स हम क्लियर कर चुके हैं। तो इसीलिए मैं यहाँ पे शीट का नाम जरूर दूंगा, क्योंकि शीट का नाम देने से वो हमेशा शीट 2 से ही वो वैल्यू उठाएगा, बेशक मैं शीट 1 पे बैठा हूं, ठीक है। तो ये तो लूप चल गया। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप जब माई बोर्ड कैप्चर हो जाता है आप यहाँ पे भी मैक्रो लिख सकते हैं इसी के अंदर माई बोर्ड के बाद, लेकिन थोड़ा स्टाइल से करेंगे इस बार। पुराना सारा वेरिएबल चैप्टर भी रिवाइज करेंगे। वेरिएबल्स में आपको याद है मैंने आपको बताया था कॉल वर्ड, तो आप जाएंगे अपने फिल्टर मैक्रो पे, याद आ गया आपको कॉल किस तरीके से किया जाता है, तो ये जाएगा कॉल मैक्रो पे। कॉल मैक्रो पे उसी शीट पे हमारे शीट 1 पे फिल्टर लगेगा, फिल्टर लगेगा और क्राइटेरिया क्या होगा, सीबीएसई। लेकिन सीबीएसई नहीं चाहिए अब क्या चाहिए, अब चाहिए माई बोर्ड, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे, इसको मैं डिलीट करता हूं, माई बोर्ड जो आपका वेरिएबल है, राइट। अब एक और चीज, माई बोर्ड आपका लोकल वेरिएबल है, ये यहाँ पे कैसे यूज हो जाएगा, वेरिएबल सीरीज याद है, इसीलिए ये माई बोर्ड आपका यहां से होगा कट, और क्या होगा, वीडियो पॉज करें और आंसर दें, क्या होगा, ग्लोबल वेरिएबल या मॉड्यूल लेवल वेरिएबल। होने को ग्लोबल भी हो सकता है लेकिन मॉड्यूल से काम चल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको टॉप पे ऐसे लिख देंगे। तो अब आपका वेरिएबल चैप्टर भी बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे यूज हो रहा है, क्योंकि वहां पे हमने कॉल और ये सब सीखा था। तो यहाँ पे जब ये होगा सिलेक्शन, तो सिलेक्शन होने के बाद आपको वो करना है सिलेक्शन कॉपी पूरा, ठीक है। वो डेटा पूरा कॉपी हो जाएगा। वो डेटा पूरा कॉपी होने के बाद आपको एक नई वर्कबुक बनानी है, क्योंकि आपको सेव करना है वो डेटा। उसमें मैंने आपको क्या बताया था, वर्कबुक का कमांड याद है आपको, वर्कबुक नई कैसे ऐड होगी, आप जाएंगे और लिखेंगे workbooks.add। उस ऐड पे जाते ही आपका जो एक्टिव सेल है वो ऑलरेडी A1 होगा, क्योंकि जब भी नई फाइल बनती है, अगर मैं नई फाइल Ctrl N करके इंसर्ट करूं वो हमेशा कर्सर A1 पे होता है, इसीलिए आपको यहाँ पे चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। आप सीधा यहाँ पे जाएंगे और सिर्फ डेटा अपना पेस्ट कर देंगे। मुझे नहीं पता आपको कितनी एक्साइटमेंट हो रही है, बट ये प्रोजेक्ट करते हुए मुझे बहुत अच्छा फील आ रहा है, because मुझे पता है वहां पे जो पूरी सीरीज रेगुलरली देख रहे हैं वो एक्चुअल में इस टाइम मुस्कुरा रहे होंगे, एक्साइटेड होंगे कि वाओ, हम कुछ आज एक ऐसी चीज कर रहे हैं जो प्रोजेक्ट तो है ही, लेकिन पिछला सारा रिवाइज भी हो रहा है, राइट। तो पेस्ट स्पेशल करें। पेस्ट स्पेशल में मैंने आपको बता रखा है कि आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं, आप पेस्ट ऑल कर सकते हैं, paste format, paste formula, value जो भी है। मैं पेस्ट ऑल करूंगा because मुझे पूरे का पूरा as it is data paste करना है, इसमें कोई फॉर्मूला नहीं है, और आप चाहें तो वैल्यू भी कर सकते हैं, वो आपको देखना है। जब ये एक बार नई वर्कबुक पे डेटा पेस्ट हो गया, मान के चले एग्जाम्पल के तौर पे ये कुछ ऐसा ऐसा अभी तक हम कर चुके हैं, उसके बाद क्या करना है गाइस, उसके बाद इस फाइल को सेव करना है। ये फाइल होगी आपकी एक्टिव फाइल। एक्टिव फाइल को मैंने आपको बताया था, याद है आपको, एक्टिव फाइल को सेव करेंगे आप, ठीक है। सेव एज करें। सेव एज कहाँ करना है, यहाँ पे पाथ दे दें। मैं इसका पाथ देने जा रहा हूं, मान के चलें अपना डेस्कटॉप का ही पाथ दे देते हैं। डेस्कटॉप पे जाके फटाफट से कोई फाइल उठाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और प्रॉपर्टीज करता हूँ, ठीक है। और प्रॉपर्टीज पे जाता हूँ, सिक्योरिटी पे, और यहाँ से पाथ उठाता हूँ। अब काफ़ी लोग ये सोच रहे होंगे, क्वेश्चन आएगा मुझे फटाफट से कमेंट सेक्शन पे कि क्या ये डायनामिक नहीं हो सकता है, क्या ज़रूरी है यहाँ टाइपिंग करना, क्या कुछ ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई फाइल डायलॉग पॉपअप हो जाए और वहाँ हमें पूछा जाए कहाँ सेव करना है। वो अभी समय दूर है, ज़्यादा दूर नहीं है, बट बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए मैनुअली आप इसको अपना एड्रेस लिख दें और किस नाम से सेव करनी है। तो मैं इसको किस नाम से सेव करूंगा, ऑब्वियसली जिस नाम से आपका माई बोर्ड वेरिएबल होगा गाइस। तो इसको यहाँ पे ज्वाइन करें और उसके बाद यहाँ पे लगाएं माई बोर्ड और उसके बाद माई बोर्ड को ज्वाइन करें उसकी एक्सटेंशन से। समझ रहे हैं आप कोड को? तो क्या होगा, डेस्कटॉप पे कौन सी फाइल सेव होगी, जो माई बोर्ड पे होगा। और उसके बाद सेव करने के बाद हम उसे कर देंगे क्लोज। तो आप उसको क्लोज कर दें और क्लोज करते हुए ट्रू कर दें कि चेंजेस मुझे उसके सेव चाहिए, राइट, that's it. इसको करने के बाद मुझे लगता है अगली बार मैक्रो आपका दूसरी शीट में चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, लाइव प्रोजेक्ट बना रहा हूं मैं भी, मुझे आइडिया नहीं है, बट हम इसको रन करते हैं। और मैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट काम जो मुझे करना चाहिए था, इस फाइल को सेव कर लेता हूं। सेव करके वापस, ओके, सो ये मैंने फाइल सेव कर ली है। आइए जरा अब रन करते हैं इस कोड को। तो सबसे पहले हम कोड को रन करने जा रहे हैं। ओके, सो ये आपका कोड जो है J12 चलेगा आपका, जो भी इस पे आप चेक कर सकते हैं इसको, क्योंकि ये वेरिएबल नहीं है तो आप इसको सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके वॉच विंडो पे डाल सकते हैं। वॉच विंडो का मैंने बताया था आपको, कोई भी VBA का सिंटेक्स अगर आप चेक करना चाहें इसकी क्या वैल्यू वॉच विंडो से मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो ये 3 यानी 3 टाइम्स चलेगा। तो फर्स्ट टाइम आपकी जो वैल्यू पिक होगी वो पिक होगी CBSE। आप देख रहे हैं हम शीट 1 पे हैं, लेकिन उसने शीट 2 से पिक कर लिया। जैसे ही माई बोर्ड उसने पिक किया CBSE, ये चला जाएगा फिल्टर मैक्रो में। अब A1 पे फिल्टर लगेगा और यहाँ पे अब आपका जो फिल्टर लगेगा वो लगेगा CBSE में, राइट, जो कि है हमारा मॉड्यूल लेवल वेरिएबल। जैसे मैंने इसको चलाया, आपने देखा, फैंटास्टिक। अब यहीं से ये रेंज पूरी उठेगी और इसको हम कॉपी करेंगे और नई वर्कबुक में जाएंगे और यहाँ पे ये डेटा पेस्ट होगा। उसके बाद बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं इसका बुक 4 नाम आ रहा है और ये फाइल अब सेव होगी। और सेव किस नाम से होगी, डेस्कटॉप पे सेव होगी CBSE के नाम से, ठीक है। अगर ये फाइल वहां पे ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है तो ये उसको ओवरराइट कर देगा, इसका ध्यान रखिएगा। और सेव एज हो गया, सेव एज हो गया, आप देख रहे हैं बैकग्राउंड में। अब ये क्लोज हो जाएगा। ये जैसे क्लोज होगा मैं दोबारा अपने उसी मैक्रो पे आ जाऊंगा, राइट। अब मैक्रो जे हमारा 2 हो चुका है। माई बोर्ड ऑटोमेटिकली A2 से वैल्यू पिक करेगा और ये हो जाएगा ICSE guys. और अब जब आपका कोड चलेगा, आइए जरा कोड चलाएं। अब मैं जब ये कोड चलाऊंगा अब फिल्टर आपका लगेगा, राइट। अब यहाँ पे एक चीज समझनी है, ध्यान से नोट कर लीजिए, ये चीज नहीं समझी तो पूरा प्रोजेक्ट फेल हो गया। ये जैसे ये लाइन रन होगी देखो क्या हो रहा है, फिल्टर हट गया। जब आपका फिल्टर हटा, मैं इसको आगे फिर रन करता हूं लाइन को, ये देखिए फिल्टर हटने के बाद ऑटोमेटिकली उसने आपका फिल्टर पिक कर लिया। आपने देखा क्या हुआ एक्चुअल में, क्योंकि पहले एक फिल्टर लगा हुआ था, तो जब ये लाइन रन हुई तो उसने फिल्टर हटा दिया, क्योंकि ये लाइन क्या करती है, अगर फिल्टर नहीं है फिल्टर लगा देती है, अगर फिल्टर लगा है तो हटा देती है, ठीक है। लेकिन ये लाइन क्या करेगी, ये लाइन इसका ध्यान रखेगी कि आपका फिल्टर इस हिसाब से ही लगे, तो उसने ऑटोमेटिकली फिल्टर तो हटा दिया था, लेकिन नेक्स्ट लाइन ने उस रेंज में उस बोर्ड के अकॉर्डिंग आपको फिल्टर दे दिया, ठीक है। अब जिस भी आप सिलेक्शन में बैठे हैं, ऑब्वियसली सिलेक्शन आपकी A1 पे ही है, A1 पे रहेगी, वहां से डेटा कॉपी होगा। डेटा कॉपी होने के बाद एक नई वर्कबुक ऐड होगी, नया डेटा पेस्ट होगा और आप पीछे स्क्रीन पे देखते रहें ICSE आपका सेव हो गया, that's it. उसके बाद हमारा तीसरी बार मैक्रो चलेगा, तीसरा फिल्टर लगेगा। अब जैसे ये लाइन रन होगी सिलेक्शन डॉट ऑटो फिल्टर, ये लाइन क्योंकि ऑलरेडी फिल्टर लगा हुआ है पिछले बार का, ये हटा देगी, तो इससे घबराना नहीं है क्योंकि नेक्स्ट लाइन में ऑटोमेटिकली ऑटो फिल्टर दोबारा लगेगा, लेकिन इस बार लगेगा इंटरनेशनल बोर्ड के साथ। तो जैसे ही इंटरनेशनल बोर्ड हुआ, अपना काम फिनिश। मैं करता हूं इसको F5 और फाइनली आपकी सारी फाइल्स क्लोज, ठीक है। आप ये कर सकते हैं लास्ट में कि जब सारा कुछ काम हो जाए तो ये फिल्टर आपका यहाँ पे अगर आप लिख देंगे तो ये लाइन रन होके आपको कुछ इस तरीके से फिल्टर हटा के दे देगी, ठीक है। डेस्कटॉप पे जाके आप चेक कर सकते हैं, चेक कर लें फटाफट से, देख लें जरा। ICSE की शीट बन गई, बहुत बढ़िया। CBSE board की शीट बन गई, इंटरनेशनल की शीट बन गई। एक कोई भी मैं उठा के पिक कर लेता हूँ और देख लेते हैं कि डेटा है या नहीं है, राइट। उसके बाद आपका प्रोजेक्ट खत्म। तो वेरिएबल्स, लूप्स और स्पेशली वेरिएबल्स में आपका जो कंसेप्ट हमने देखा, कैसे आपने मॉड्यूल लेवल वेरिएबल और कॉल फंक्शन आपस में यूज किया और मैक्रो एडिटर का यूज किया, तो ये आपके छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स आप इतना इजीली बना सकते हैं, ठीक है guys. So thank you so much. उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये फंक्शन सीरीज पसंद आ रही होगी। आप आगे मिलते हैं। हालांकि इसमें हमने कोई फंक्शन यूज नहीं किया, बट एक सीक्वेंस में चल रहे हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि बीच में थोड़े प्रोजेक्ट्स आपको ऐसे दे दिए जाएं, राइट। तो ठीक है गाइस, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.